वेरी वेरी गुड मॉर्निंग तो कैसे हैं यूट्यूब फैमिली? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और खुश होंगे। बड़ी बहनों को राधे राधे, बच्चों को ढेर सारा प्यार और बड़ों को चरण स्पर्श। और ये हो रहा है सुबह का टाइम मतलब सात बज रहे हैं तो छः बजे करीबन मैं उठी थी और उसके बाद में अपने भी काम होते हैं करने वाले, वो सब निपटाने के बाद में चाय वगैरह पी ली है और ये सारे कपड़े मैंने रात को धो के सुखाए थे क्योंकि अब इस टाइम वाइट वॉश का काम तो ऑलमोस्ट हो ही गया है, लेकिन अब उसके बाद में बची है क्लीनिंग करना। तो बस हम उसी कामों में लगे हुए थे और ना जाना ये क्लीनिंग का काम कब तक चलेगा, ये नहीं पता चल रहा है क्योंकि काम इतना फैल चुका है कि क्लीनिंग करना बड़ा मुश्किल हो रहा है। और ये पेंटर भैया कभी दो दिन के लिए आते हैं और चार दिन की छुट्टी मारते हैं और कभी एक दिन आते हैं तो दो दिन की छुट्टी मार लेते हैं। पता नहीं इनका भी क्या चक्कर चल रहा है। मुझे तो अब ऐसा महसूस होने लगा है जैसे इन्होंने कहीं और भी काम पकड़ रखा है। तो इसीलिए एक दो दिन यहाँ काम करते हैं, एक दो दिन वहाँ काम करते हैं और इसी तरह से काम करते हैं। और यहाँ पे यशु इस स्कूल जाने के लिए रेडी हो चुका है क्योंकि उसके स्कूल खुल गए हैं। और यहाँ पे फिर मैं आ गई हूँ काम करने के लिए क्योंकि देखिए अब काम करना भी ज़रूरी है। और ये यहाँ पे इन्होंने पेंट करके चले गए थे, एक कोट जिसे बोलते हैं वो करके चले गए थे एक दिन पहले और दूसरे दिन आए नहीं, फिर उसके बीच में एक दिन की छुट्टी मार ली। इसी तरह से काम कर रहे हैं। और मैंने वर्मा जी से कहा था कि पीछे का छोटा सा जो ये गेट है इसे खोल दो ताकि हवा जो है वो आर पार हो जाए कमरे में से और अच्छी हवा आती है ना तो अच्छा सा फील होता है और नहीं तो अंदर बंद बंद में एक उमस सी बन जाती है। इसलिए पीछे से वो छोटा सा गेट जो है रोशनदान टाइप का, जब उसे खोल देते हैं तो बहुत ही अच्छी हवा आती है और धूप भी जब घूमती है तो घर में धूप भी आती है तो काफ़ी अच्छी फीलिंग रहती है घर की। और बस मैं अपनी क्लीनिंग वगैरह के लिए लग चुकी हूँ और पहले मुझे लगाना है मशीन क्योंकि कपड़ों का बहुत ही ढेर इकट्ठा हो रहा है। वो जो कपड़े थे वो तो मैंने रात को धो के सुखाए थे, हाथ से धोए थे क्योंकि उसमें मेरी साड़ियाँ वगैरह ज़्यादा थीं तो बस मैंने पहले वो धो के सुखाई थी और अब मैं लगाऊँगी मशीन। और जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि मैं साड़ियों को हाथ से ज़्यादा धोना पसंद करती हूँ, मशीन में नहीं, क्योंकि मशीन में उनके सारे नग वगैरह जो लगे रहते हैं और भी बहुत सारे उसमें कढ़ाई वगैरह होती है, वो सब ख़राब हो जाती है। इसीलिए मैं पहले भिगो के रख देती हूँ टब में और उसके बाद में अच्छे से उन्हें धो लेती हूँ और टब में भिगो के रखती हूँ ईज़ी से। तो इससे, जिससे कि अच्छे से वो साफ़ भी हो जाती है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है और उनकी प्रिंट वगैरह, कढ़ाई वगैरह या नग नगीने जो लगे रहते हैं वो कोई भी चीज़ ख़राब नहीं होती है। तो बस ज़्यादा नहीं, दो तीन घंटे के लिए रख देती हूँ और भिगो के और अच्छे से वो साफ़ भी हो जाती हैं। और इसीलिए मैं मशीन में धोती नहीं हूँ। तो अब मुझे मशीन में लगाने थे कपड़े और जब मैं बाहर बार बार ले लेके कपड़ों को इकट्ठा जा रही थी क्योंकि छाँटे थे पहले मैंने कपड़े।
तो जो कलर के थे वो उन्हें अलग कर लिए हैं मैंने कपड़ों को और वाइट वाइट कपड़ों को सबको अलग कर लिया है। और अभी चदरें वगैरह धोऊँगी नहीं क्योंकि अभी तो डस्टिंग वगैरह का काम होगा और भी बहुत से काम होंगे तो इसलिए अभी बेड पे से चादर वगैरह को सोफ़े के कवर नहीं उतारूँगी। जो पहले ये पहनने वाले कपड़े हैं, जो इकट्ठे हो रहे हैं, उन्हें ही धोने के लिए जा रही हूँ। तो दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि रोज़ीना की वीडियो मैं डालती हूँ और रोज़ीना का अपडेट देती हूँ अपने घर का। तो आप लोग मेरे साथ बने रहिए, मेरे ब्लॉग वीडियो को रोज़ देखा कीजिए। अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक तो ज़रूर किया कीजिए। और उससे वो पहले देखा कि चारों तरफ़ कपड़े कपड़े पड़े हुए हैं तो ढूंढ ढूंढ के निकाल रही हूँ कि कौन कौन से कपड़े धुलने के हैं, कौन से कैसे हैं, क्योंकि बच्चे हैं ना, मानते नहीं हैं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ फैलाते ही रहते हैं और सच में बहुत ही परेशान करते हैं। बड़े बड़े ज़रूर हैं, लेकिन ये परेशान बहुत ही ज़्यादा करते हैं। तो बस मैं उन्हीं के कपड़ों को छाँट रही हूँ और छाँट के लेकर जाऊँगी। और अभी सुबह का ही टाइम है, अभी कोई वर्कर भी काम करने वाले आए नहीं हैं, ना तो कारपेंटर आए हैं, ना पेंटर आए हैं। तो उनके आने से पहले जितना काम हो सकता है उसे निपटाने की कोशिश कर रही हूँ। और जब मैं मशीन में पानी भरने लगी तो पानी सारा निकल के बाहर चला गया और पर मशीन खाली हो गई। मैंने सोचा हो सकता है कि मेरे से कोई गलती हो गई हो, मैंने ड्रेनेज पाइप तो नीचे डाल ही दिया है, क्या पता ड्रेन भी कर दिया हो, इस वजह से पानी नहीं रुक रहा है। फिर मैंने दोबारा पानी भरा और देखा तो थोड़ी देर बाद में सारा पानी फिर निकल गया। तो कुछ समझ में नहीं आया कि क्या दिक्कत है। फिर मैंने ये खोल के देखा क्योंकि एक बार मैं पहले भी ठीक कर चुकी थी तो देखा यहाँ पे इसे खोल के तो देखती क्या हूँ कि इसके अंदर एक मोज़ा फंस गया है। और ये मोज़े ने तो इतना कमाल कर दिया कि पानी रुकने नहीं दे रहा था और ये सारा बैलेंस भी इसका बिगड़ गया था। तो बस मैं वो सॉक्सी निकालने की कोशिश में लगी पड़ी हूँ। लेकिन मेरी समझ में ये नहीं आया कि ये सॉक्स इसके अंदर गया कैसे, क्योंकि कपड़े कोई और धोता नहीं है मेरे सिवा। तो और मैं कोई ऐसी भूल चूक का काम करती नहीं हूँ। पता ही नहीं चला मुझे कब मैं ये मेरे हाथ से गिर गया उसके अंदर, जो जो ड्रायर बास्केट होती है उसके अंदर, और ये जाके उसमें फंस भी गया और मुझे पता ही नहीं चला। हाँ मैं ये तो कहती थी कि कपड़े उड़ गए हैं ऊपर से, कपड़े उड़ गए हैं ऊपर से, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि वो उड़ के कहीं नहीं गया था, उड़ के तो इसी के अंदर बैठा हुआ था। लेकिन अब जाके मुझे पता लगा और मैं इसने मुझे इतना परेशान किया ना कि सुबह का सारा जो टारगेट बना के चली थी काम करने का कि हाँ मुझे उनके वर्कर आने से पहले ये ये काम निपटा लेना है, लेकिन इसने एक सॉक्स ने मेरा सारा टारगेट ख़राब कर दिया और टारगेट ही क्या, मेरा पूरा दिन ख़राब कर दिया।
तो वर्मा जी मोबाइल लेकर आ गए हैं और उसकी टॉर्च से मुझे दिखा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे इसके अंदर अंधेरा इतना हो रहा है कि नहीं दिख पा रहा मुझे कुछ भी। और वो सॉक्स तो ब्लैक कलर का था तो वो बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहा था। तो मैं जैसे तैसे करके उसे निकालने की पूरी कोशिश में लगी हुई थी। कभी प्लास से खींच रही हूँ, कभी पेचकस से खींच रही हूँ, लेकिन वो नहीं निकल रहा था। पता नहीं कहाँ अटक गया, समझ ही नहीं आ रहा था और बहुत ही मेहनत कर रही थी, बहुत उसके संग मैं युद्ध कर रही थी, लेकिन वो नहीं निकला। मैं उसे छोड़ के हट गई और वो यहीं पे लटक रहा है अभी भी, पता नहीं कहाँ जाके फंसा हुआ है। और मेरी इस मशीन का काफ़ी कुछ टूट भी चुका है, लेकिन बस मैं इसे चला रही हूँ इस वजह से क्योंकि देखिए मम्मी की दी हुई चीज़ है और इस टाइम तो ना मम्मी है ना पापा है, तो उनकी कुछ यादें मेरे पास बची हुई हैं, उनकी चीज़ बची हुई है, तो उसे ही संभाल के रखने की कोशिश में लगी हुई हूँ। और फिर मेरे दिमाग में एक चीज़ आई कि मेरे पास एक सरिया रखा है, उस सरिये को हमने आगे से थोड़ा सा मोड़ के और उस सॉक्स को इसके अंदर से खींचा, जो टप है ड्रायर वाला उससे खींचा तो ये फटाफट निकल ही आया। तो ये टप की जो किनारी किनारी होती हैं उसमें जाके फंसा हुआ था और ये इधर से निकल ही नहीं रहा था और ये लंबा वाला सॉक्स था तो इस वजह से निकल ही नहीं रहा था। छोटा वाला होता ना जो स्मॉल साइज़ के होती हैं वो तो निकल जाता आसानी से, लेकिन ये लंबा वाला था इसलिए ये फंस रहा था। और उसके बाद में तो फिर कपड़ों का लाइन लग गया जो निकलने की शुरुआत हुई है इसके टब के अंदर से। आप यकीन नहीं मानोगे, तीन सॉक्स एक सोफ़े का कवर पूरा निकला था इसके अंदर। और सोफ़े के कवर के तो इतने बुरे हालात हो गए थे कि पूरा फट गया था अंदर ही अंदर। और इसी वजह से ना तो ये ड्रायर चल रहा था ना कुछ। और इतने दिनों से मैं कपड़े धो तो लेती थी, लेकिन ऊपर जाके छत पे ऐसे ही सुखा आती थी और यही कहती थी वर्मा जी से कि मेरी ड्रायर मशीन फूक गई है, मेरी ड्रायर मशीन फूक गई है। और वो कहते थे पता नहीं कैसे फूक गई, आवाज़ तो आई नहीं थी मशीन को फूकने की, ये चलती चलती बंद कैसे हुई थी। और मेरी इस बात पर काफ़ी कहा सुनी भी हो जाती थी उनसे। और जब कई कपड़े निकल गए थे तो वर्मा जी कहने लगे अब तो वही मिस्त्री को बुलाना ही पड़ेगा, नहीं काम नहीं बनेगा। और मैंने फिर भी उसके बाद में भी मैंने ड्रायर वाला लगा के देखा जिसमें कि पानी रुक जाए, ड्रेनेज वाला जो था, लेकिन पानी फिर भी नहीं रुक रहा था। और इतने में आंटी भी आ गई थी काम करने के लिए, तो जब मैं वीडियो बना रही थी तो वो भी आ गई इस बीच में। और ये फिर जाके वर्मा जी भैया को ले लेकर आए जो ये मशीन ठीक करने वाले होते हैं। तो आप लोगों को मैंने जैसा बताया ये मेरा घर मार्केट में ही है, तो सब चीज़ यहाँ पे अवेलेबल होती है। और ये भैया जानकारी वाले थे तो इन्हें लेकर आए। और जो बॉडी भी मेरी ख़राब हो चुकी थी मशीन की, तो भैया ने फिर बॉडी भी ला के दे दी तुरंत ही। और यहाँ पे फिर ये सारा ठीक करने का शुरुआत हो गई, क्योंकि जब मशीन को शुरू करवा ही रहे हैं ठीक तरीके से तो भैया कहने लगे ऐसा करते हैं कि इसकी बॉडी भी चेंज कर देते हैं। तो तुरंत हैंड टू हैंड इनकी दुकान पे बॉडी मिल गई थी, तो हैंड टू हैंड दुकान पे बॉडी भी ले आए। और फिर तो इसकी जो जो चीज़ें ख़राब हो गई थी वो सब भी सही कराने लगे। तो इस तरह से हमारा पूरा दिन ख़राब हो गया और कपड़े वगैरह फिर धुले नहीं।
और मेरा आपको दिखाने का यही मतलब है, मकसद है कि अगर आपकी भी मशीन की बॉडी वगैरह ख़राब हो गई हो तो आप अलग से चेंज करा सकते हैं, क्योंकि वो मोटर ख़राब ना हो तो ठीक रहती है। और आजकल की जो बता रहे थे भैया कि जो आजकल की मशीनों की मोटर आ रही हैं, वो कॉपर की नहीं आ रही है, एलुमिनियम में आ रही है। और जो आपकी मशीन की मोटर है, ये काफ़ी पुरानी है, ये कॉपर में है और इतनी हैवी मोटर मिल भी नहीं रही है। तो इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि जो पुरानी मशीनें हैं, वो अब भी अच्छा लोड लेती हैं और अच्छे से काम करती हैं। अगर आपकी भी मशीन थोड़ी भी ख़राब हो गई हो तो आप उसे सही करा लें, ना कि उसको चेंज कर लें एकदम से, और ठीक करा के बिल्कुल न्यू तरीके से हो जाएगी। और फिर मैं आपको देखो दिखाऊँगी भी मेरी मशीन बिल्कुल न्यू तरीके से की हो गई है, क्योंकि ऊपर की बॉडी ख़राब हो गई थी, वो बॉडी हमने दोबारा डलवा ली। टप उसका अंदर का बिल्कुल ठीक था, मोटर भी बिल्कुल ठीक थी, तो बस हमारे को चेंज क्या कराना था। मेरा एक ढक्कन भी ख़राब हो गया था जो ड्रायर का होता है, तो वो भी हमने देखो चेंज करा लिया। ये वाला ढक्कन जो है वो भी भैया ने नया दे दिया था। और ये देखिए, और बस हमारा सारा जो जो चीज़ें ख़राब हो गई थी वो वो हमने डलवाई और ज़्यादा ख़र्चा भी नहीं आया। लेकिन हाँ ये है कि मेरी मशीन दोबारा से नई की तरीके से हो गई। और देखिए अगर मैं मार्केट से लेकर आती तो यही मशीन कम से कम पंद्रह सोलह हज़ार से नीचे की तो नहीं आती। और इतने बजट तो अभी है भी नहीं, क्योंकि अभी तो घर में बहुत सारे काम हैं। और देखिए पैसा है तो कोई वेस्ट करने के लिए किसी के पास नहीं होता है। तो बस ही, और हमारा हज़ार दो हज़ार में अगर ये ठीक हो जाती है तो क्या बुराई की बात है। और मशीन वगैरह तो सब अंदर की भैया ठीक बता रहे थे, कह रहे कि सब चीज़ ओके है आपका। तो उन्होंने मुझे केमिकल भी बताया है इसको साफ़ करने के लिए कि अंदर से आपकी मशीन बिल्कुल न्यू तरीके की हो जाएगी, आपको मैं केमिकल बता दूँगा और उससे आप बिल्कुल साफ़ कर लेना। और जो जो मशीन के अंदर ख़राबी हो गई थी वो भी सब उन्होंने ठीक कर दी। और मुझे काफ़ी कुछ दिखा के भी गए हैं कि ऐसे इस चीज़ को ठीक कर लेना, ऐसे करके इसमें केमिकल डालना। और ये देखिए ड्रायर वगैरह का ये निकाल रखा है, इसे भी अच्छे तरह से धो के साफ़ कर दिया उन्होंने। और इधर पेंटर भैया भी आ गए थे, तो फिर वो भी पेंट करने लग गए हैं। तो इस तरीके से सारा दिन हमारा निकल गया और हमें पता ही नहीं चला पूरे दिन का। और आपके साथ में मैं अपनी अलमीरा शेयर कर रही हूँ इसलिए कि अगर आपके घर में भी इस तरीके की अलमीरा हो तो आप भी अपनी अलमीरा को पेंट करा सकते हैं। अंदर से तो वाइट करवाई है हमने और ये बाहर से हमने ये ऑफ़ वाइट कलर लिया है, जिसे क्रीम कलर लेते कहते हैं, तो ये लिया है। और बॉर्डर हम कुछ और तरीके का लेंगे, वो भी आपको दिखाऊँगी मैं ज़रूर, क्योंकि आपके साथ में मैंने अपनी पूरी वाइट वॉश की जर्नी शेयर करी है, तो इसे कैसे छोड़ दूँगी। और देखिए पर यह रोलर से कर रहे हैं, तो ये दो भैया लगे हुए हैं, एक साइड में दूसरे भैया भी लगे हुए हैं। और इस तरह से इन दोनों ने पूरी हमारी अलमीरा जो थी वो तैयार कर दी। और उसके बाद में ये गेट वगैरह करने के लिए आ गए हैं। तो ये गोल्डन, ये पहले इस पर ब्राउन पेंट किया था गेट पे। फिर उसके बाद में ये डिज़ाइन बनाया इन्होंने और इस पर हम गोल्डन पेंट किया था, लेकिन वो इन्हें अच्छा नहीं लगा तो कहने लगे कि इसके ऊपर हम ग्रीन का टच मारेंगे हल्का हल्का सा, क्योंकि गोल्डन का अंदर से शाइन निकल के आएगी ग्रीन के ऊपर तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। और फिर मैंने इधर से शूट कर लिया तो ये फाइनल हमारी अलमीरा तैयार हुई है। ग्रीन बॉर्डर बनाया है इन्होंने और ये ऑफ़ वाइट कलर की पेंट करी है अलमीरा का गेट जो मेन है फ्रंट। तो आप लोगों को मेरी अलमीरा कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बताना ज़रूर। और अभी मैं नहा के ही आई हूँ जस्ट, क्योंकि आज सारा दिन तो मशीन को ठीक करवाने वाले के चक्कर में ही लगा रह गई मैं। और उसके बाद में फिर रात का टाइम हो गया तो कपड़े धोए, फिर उसके बाद में फिर मैंने आके नहाई। नहाने के बाद में मैं सीधी आई हूँ तो थोड़ा सा ये शूट किया है और वो पहले वाले भैया चले गए और ये रह गई हैं। तो फ्रेंड्स फिर मिलूँगी अगले व्लॉग वीडियो में, तब तक के लिए बाय।